सबसे पहले हमने एक तो अपने ओपडी काउंटर पे काउंटर बढ़ाने को डिरेक्शन दिये थे वह हो गया है सानौगरफी की चाहिए है उस पेंड़न सी को निकालने के डिरेक्शन दिये थे वहेए उसे कि अलावा आज हम लोग cry करेंगे और कुछ हम यहां पर कोशिश करने के लैब टेक्शन और कुछ जो फिल्ड में जो आइडल स्टाफ है उस स्टाफ को यहां रगाने का प्लान चल रहा है तो वो अभी हम एक्सराइज करने हैं वो भी हम हफ्ता दस दिन में पुरी करवा देंगे मैं डॉक्टर इंदरजी सिंग स्रेक मिदेशक अजमियर जोन से आज यहां जिला कलेक्टर के साथ पूरे जिला श्काल की और अपने एमसिच विंग की विजिट की गई है यहां पर जो लोगों को सेवाइं दी जारी है उसी को सेवाओं को देखते वे हम दी गई सेवाओं की कौलिटी इंप्रूब करने के लिए एक NKVAS के माधियम से जो हमारे कई डिपार्ट्पंट हैं आई पीडी हैं इंडोर हैं हमारे लेबर रूम हैं ओटी है इसके लावारा हमारा पेडिक आई पेडि आई पीडी हैं इन सभी को एक वयवस्तित इस्टीम में लाइने लाइने के लिए लोगों को हमारी सर्विस जो परापत हो रही है उन में हम एक आने वाले समय में एक पेशिन सेटिसफेक्शन सेटिफिकेट कि आप क्या अस्पिताल की सेवाओं से संतुष्ट हो यह आने वाले समय में हम एक मरीज से पांस से दस पॉइंट कुशनरिस का भी हम बरवाने जा रहे हैं ताकि हमारे हॉस्पिटल की दीवे गई सेवाओं का एक लेवल हम जानक सके हैं तो आज उसी को ध्यान में रखते हुए यह एक जॉइंट विजिट रखी गई है जिला कलेक्टर मोहदे और सीमेचो और मेरे द्वारा पीमोसाद में दोन विजिट गया है और इसी तरह की सेवाओं हम सीएसी पीएसी लेवल पे भी हम देना चाह रहे हैं ताकि वहाँ भी हम ऐसी कुछ सेवाओं दें ताकि मरीजों में एक सैटिस्फेक्शन बड़े नहीं भी सरकारी सेवाओं में हमें एक अब टू मार्क मिल रही है देखे एक बड़ा चैलेंज अस्पतालों में होता है वो होता है सबसे पहला कि मरीज संतुष्ट कैसे हो चूंकि डॉक्टर्स के रिलेशन को लेकर कई बार सवाल उखते है डॉक्टर्स के विवार को लेकर सवाल उखते हैं दवाख और उसके उप्चार को लेकर सवाल उखते उन पर चैलेंज को किस तरह से चिके अलगर के मरीज से फींटे हैं मैंने अभी तोड़े फेल चाहा कि हम उनके पास डॉकुमैनटेशन है कि मरीज को हम एक कागच पे कुछ Questions लिखे वे देंगे क्या आप डाक्टर की सेवों से संतुझत हैं लेबरीटर की सेवों से संतुझत हैं या दी गई दवाईन से संतुझत हैं जां चों से संतुझत हैं इस तरह की कॉस्षिनरीस मिला कर चाहे वो आउडोर में हो चाह इंडोर में हम आने वाले समय में एक शुरू करने जा रहे हैं ताकि एक मरीज का सैटिसफेक्शन एक हम ओन डॉकुमेंटेशन कर सकें कि हमारी सेवाँ से इतने प्रतिशत लोग सैटिसफाइड हैं तो आज उसी को लेकर एक बैट के चर्चा पुरी की गई है सभी डेपार्टमेंट्स को हमारे मैडिसन, सरजरी, गाइनी, पीडिया, हमारे डेंटल, हमारे ओर्टोबेटिक्स, इमर्जेंसी सेवाएँ तो हमारे सभी सेवाँ को देखते वे एक चर्चा की गई है और इन चर्चाओं को देखने के लिए इनका एक मेजर्मेंट के लिए एक चेकलिस्ट है उस चेकलिस्ट को उस चेकलिस्ट में पेशन का इंटर्वी है स्टाफ का इंटर्वी है डॉक्टर का इंटर्वी है और उस चेकलिस्ट के बाद एक स्कोरिंग की जाएगी उस स्कोरिंग में हमें कम से कम 80-80